Hello friends, this is me NEHA, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा poem The Blessed Damozel by DG Rossetti. DG Rossetti का पूरा नाम था दांते गैब्रियल रोस्टी, लेकिन ये DG Rossetti के नाम से ही जाने जाते हैं। The Blessed Damozel nineteenth century की एक बहुत ही फेमस पोएम है और DG Rossetti की तो लाइफ टाइम पोएम्स में से ये ही सबसे फेमस पोएम है। इस पोएम को फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था 1850 में, लेकिन बाद में इसे दो बार रिपब्लिश किया गया। इस पोएम में टोटल 24 स्टेंजाज हैं। काफ़ी लंबी पोएम है, लेकिन छोटे-छोटे स्टेंजाज हैं और पोएम की लैंग्वेज भी बिल्कुल इजी टू अंडरस्टैंड है, इजी वे में आपको समझ में आ जाएगी। पोएम की राइम स्कीम है A B B C D B. अब आते हैं पोएम के बैकग्राउंड पर। तो ये पोएम एक इमेजरी है जिसमें पोइट ने बियॉन्ड दिस वर्ल्ड इमेजिनेशन की है, यानी पोइट ने इस पोएम में हेवन की इमेजिनेशन की है। बेसिकली जैसा कि पोएम का टाइटल है The Blessed Damozel, तो पोएम में डेमोजिल एक यंग अनमैरिड गर्ल है जिसकी डेथ हो गई है और डेथ के बाद वो ब्लेस्ड हो चुकी है और अब हेवन में है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि डेमोजिल का लवर अर्थ पर ही है और दोनों अलग हो चुके हैं, तो डेमोजिल परेशान है और हेवन में अपने लवर के आने का इंतज़ार कर रही है। तो पोएम से रिलेटेड सभी बेसिक पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। अब शुरू करते हैं पोएम के एक्सप्लेनेशन को। The Blessed Damozel lean out from the gold bar of heaven. Gold bar का मतलब है गोल्डन बैल्कनी, कि हेवन की गोल्डन बैल्कनी से डेमोजिल नीचे झुककर देख रही है अपने लवर की एक झलक पाने के लिए। Her eyes were deeper than the depth of waters stilled at even. Even का मतलब है इवनिंग। शाम के वक्त सभी वाटर सोर्सेज का पानी रुक जाता है, शांत हो जाता है। उस वक्त पानी की गहराई भी बढ़ जाती है। ठीक वैसे ही इस वक्त डेमोजिल की आंखों में भी बहुत गहराई थी, यानी डेमोजिल बड़ी बेसब्री से अपने लवर के आने का इंतज़ार कर रही है। She had three lilies in her hand and the stars in her hair were seven. Damozel के हाथों में तीन लिली के फ्लावर हैं और उसके बालों में सेवन स्टार्स लगे हुए हैं। Her robe ungirt from clasp to hem, no wrought flowers did adorn, but a white rose of Mary's gift for service meetly worn.
रोब का मतलब है गाउन और अनगिर्ड का मतलब है ढीला या लूज। कि डेमोजिल ने जो गाउन पहना हुआ है वो बहुत ढीला है और बिल्कुल भी उसकी बॉडी की शेप का नहीं है। और उसके गाउन में सजावट के लिए किसी भी तरह के नकली फूलों का इस्तेमाल नहीं किया गया है। केवल उसके गाउन में एक वाइट कलर का रोज़ लगा हुआ है जो कि उसे मैरी मदर की तरफ से गिफ्ट में मिला हुआ है। Her hair that lay along her back was yellow like ripe corn. Ripe corn का मतलब है पका हुआ मक्का, कि उसके बाल उसकी पीठ पर फैले हुए हैं जो कि येलो कलर के हैं और ऐसे लग रहे हैं जैसे कि पका हुआ मक्का हो। Her seemed she scarce had been a day one of God's choristers. God's choristers का मतलब है वो लोग जो हेवन में गॉड की प्रेज में गाने गाते हैं। पोइट कहता है कि जैसे डेमोजिल लग रही है, जितनी सैड डेमोजिल लग रही है, उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि उसे अभी गॉड का कोरिएस्टर बने हुए और अभी उसे हेवन में आए हुए केवल एक ही दिन हुआ है। The wonder was not yet quite gone from that still look of hers. कि डेमोजिल के प्रेजेंट लुक को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे कि वो खुद भी आश्चर्य में है कि वो हेवन में आ चुकी है। Albeit to them she left her day had counted as ten years. Albeit Damozel का लवर है जिसे वो अर्थ पर ही छोड़ आई है। पोइट कहता है कि डेमोजिल का एक दिन एल्बिट के दस सालों के बराबर है, यानी डेमोजिल दस सालों से हेवन में है और अपने लवर का इंतज़ार कर रही है, लेकिन अर्थ के दस साल हेवन के एक दिन के बराबर ही है। To one it is ten years of years yet now and in this place. कि यहाँ पर हेवन में तो ये केवल एक दिन है, लेकिन उस व्यक्ति के लिए जो डेमोजिल का लवर है उसके लिए ये पूरे दस साल हैं, यानी हेवन का एक दिन अर्थ के दस सालों के बराबर होता है। Surely she lean over me, her hair fell all about my face, nothing the autumn fall of leaves, the whole year sets apace. अब डेमोजिल का लवर कहता है कि डेमोजिल हेवन से मुझे देखने के लिए ही झुक रही है और उसके बाल मेरे फेस पर ही गिर रहे हैं जैसे ऑटम में पेड़ों से पत्ते गिरते हैं। फिर वो कहता है कि पूरे दस साल बीत गए लेकिन डेमोजिल की यादें अभी भी मेरे दिल में हैं। It was the rampart of God's house that she was standing on. Rampart का मतलब है बाउंड्री, किसी किले या महल की बाउंड्री। कि हेवन में गॉड के घर में इस वक्त डेमोजिल जहाँ पर खड़ी है वो एक रैम्पार्ट है जहाँ से वो नीचे देख रही है अपने लवर की एक झलक पाने के लिए।
By God built over the sheer depth the which is space beacon, so high that looking downward thence she scarce could see the sun. कि स्पेस में गॉड का घर बहुत ऊंचाई पर बना हुआ है। ये इतना ऊपर है कि बहुत नीचे देखने पर भी बड़ी मुश्किल से डेमोजिल सन को देख पाए। It lies in heaven across the flood of ether as a bridge beneath the tides of day and night with flame and darkness ridge. कि हेवन इतना ऊपर है कि ये एक ब्रिज की तरह लगता है जिसके नीचे डे और नाइट छोटे छोटे टाइड्स की तरह गुजरते रहते हैं। कब आते हैं और कब चले जाते हैं पता तक नहीं चलता। दिन केवल एक छोटे से फ्लेम की तरह लगता है और रात केवल थोड़ी सी डार्कनेस की तरह लगती है। A void as low as where this earth spins like a fretful midge. Fretful midge का मतलब है एक छोटा सा तंग करने वाला इंसेक्ट या कीड़ा। हेवन इतनी ऊंचाई पर है कि वहाँ से देखने पर अर्थ इतनी छोटी लगती है जैसे कोई छोटा सा कीड़ा हो। Around her lovers newly met mid deathless lovers acclaims spoke evermore among themselves their heart remembered names. कि डेमोजिल के आसपास अर्थ से आने वाली न्यू सोल्स अपने लवर से मिल रही है और वो मिलकर खुशी से ये दावा कर रही हैं कि अब उनका लव डेथलेस हो चुका है और एटर्नल हो चुका है। और अर्थ पर रखे हुए अपने हार्ट रिमेम्बरिंग नेम से वो सोल्स एक दूसरे को पुकार रही हैं। And and the souls mounting up to God went by her like thin flames. कि अर्थ से जो सोल्स गॉड के पास आ रही हैं वो डेमोजिल के पास से ऐसे निकल रही हैं जैसे thin flames. And still she bowed herself and stooped out of the circling charm until her bosom must have made the bar she lean on warm. Bow और स्टूप दोनों वर्ड्स का मतलब ही झुकना है कि डेमोजिल अभी भी उस गोल्डन बैल्कनी पर झुकी हुई है। उसने अपने दोनों हाथों को फोल्ड किया हुआ है और उसकी बॉडी की हीट से वो गोल्डन बैल्कनी भी गर्म हो रही है। And the lilies lay as if asleep along her bended arm. और डेमोजिल इतनी सैड है कि उसके हाथों में जो तीन लिली के फ्लावर हैं वो भी सोए से मुरझाए हुए से लग रहे हैं। From the fixed place of heaven she saw time like a pulse shake fierce through all the worlds. Her gaze still strove within the gulf of pyres its path. कि डेमोजिल अभी भी हेवन की उस फिक्स प्लेस से झुककर नीचे देख रही है अपने लवर की एक झलक पाने के लिए, और वो देख रही है कि किस तरह से टाइम तेज़ी से निकल रहा है।
And now she spoke as when the stars sang in their spheres. अब डेमोजिल धीरे से कुछ बोलती है जो ऐसा लगता है जैसे बहुत सारे स्टार्स एक साथ गा रहे हों। The sun was gone now, the curled moon was like a little feather fluttering far down the gulf. अब सूरज जा चुका था और आसमान में चाँद आ गया था, जो कि हेवन से देखने पर ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई छोटा सा पंख आसमान में लहरा रहा हो। And now she spoke through the still weather. Her voice was like the voice the stars had when they sang together. और अब डेमोजिल हमें हेवन के वेदर के बारे में बताती है। वहाँ पर हमेशा एक जैसा ही वेदर रहता है, ना गर्मी ना सर्दी ना बारिश। और डेमोजिल की आवाज़ ऐसे लग रही थी जैसे बहुत सारे स्टार्स एक साथ गा रहे हों। O sweet even now in that bird's song, strove not her accents there fain to be hearkened. अब डेमोजिल के लवर एल्बिट को पक्षियों के गाने में अपनी बिलवेड की आवाज़ सुनाई दे रही है और इस आवाज़ को सुनने पर उसका दिल खुश हो रहा है। When those bells possessed the midday air, strove not her steps to reach my side, down all the echoing stair. और उसे मिड डे पर जो चर्च में बेल्स बजती हैं उनकी आवाज़ में भी अपनी बिलवेड डेमोजिल की आवाज़ ही सुनाई दे रही है और उसे लग रहा है कि डेमोजिल उसके पास आ रही है और उसके कदमों की आहट को वो फील कर सकता है। ये सब डेमोजिल के लवर की इमेजिनेशंस हैं। I wish that he were come to me, for he will come, she said. Have I not prayed in heaven, on earth, Lord Lord has he not prayed. अब डेमोजिल कहती है कि मैं ये श्योरली कह सकती हूँ कि मेरा लवर एक दिन मुझसे मिलने के लिए हेवन में ज़रूर आएगा, वो ज़रूर आएगा। क्या मैंने उससे मिलने के लिए हेवन में प्रेयर नहीं की है? और क्या उसने मुझसे मिलने के लिए अर्थ पर प्रेयर नहीं की है? Are not two prayers a perfect strength and shall I feel afraid? कि क्या दो प्रेयर्स मिलाकर भी एक परफेक्ट स्ट्रेंथ नहीं बना सकती? और जब एक दिन हमारी प्रेयर्स पूरी होंगी ही, एक दिन जब हम ज़रूर ही मिलेंगे ही, तो मेरे लिए डरने की क्या बात है। When round his head the aureole clings and he is clothed in white. अब इस स्टैंजा में डेमोजिल इमेजिन कर रही है कि जब उसका लवर हेवन में आएगा तो वो उससे कैसे मिलेगी और उसके लवर ने कैसे कपड़े पहने होंगे। डेमोजिल कहती है कि जब मेरा लवर हेवन में आएगा तो उसके सिर के चारों तरफ एक ओरियोल बंधा होगा और उसने वाइट कलर की ड्रेस पहनी होगी। ओरियोल एक मैजिकल सर्किल जैसा होता है जो एंजल्स के सिर पर बंधा होता है, मूवीज़ वगैरह में आपने देखा होगा। I will take his hand and go with him to the deep wells of light.
As unto a stream we will step down and bathe there in God's sight. Damozel कहती है कि जब मैं अपने लवर से मिलूंगी तो मैं उसका हाथ पकड़ूंगी और फिर हम दोनों साथ साथ गॉड के डीप वेल्स ऑफ लाइट में चले जाएंगे और हम दोनों गॉड की साइट में बाथ लेंगे। यानी डेमोजिल के कहने का मतलब ये है कि जब मैं अपने लवर से हेवन में मिलूंगी तो हमारा लव एटर्नल हो जाएगा। We two will stand beside that shrine occult withheld untrod whose lamps are stayed continually. Damozel कहती है कि जब मेरा लवर हेवन में आ जाएगा तो हम दोनों यहाँ से दूर किसी अलग जगह पर चले जाएंगे, लेकिन उस जगह पर कभी अंधेरा नहीं होगा, वहाँ पर हमेशा लैंप जलते रहेंगे। With prayer sent up to God and see our old prayers granted melt each like a little cloud. कि वहाँ से हम अपनी पुरानी प्रेयर्स को छोटे-छोटे बादलों की तरह मेल्ट होते हुए देखेंगे। We too will lie in the shadow of that living mystic tree within whose secret growth the dove it sometimes felt to be. Damozel कहती है कि हम दोनों हेवन के लिविंग मिस्टिक ट्री की छाया में लेट जाएंगे और, और उस डव पक्षी को फील कर सकेंगे जो गॉड तक मैसेज पहुंचाता है। While every leaf that his palms touch saith his name audibly. कि हेवन के उस लिविंग मिस्टिक ट्री का हर एक पत्ता गॉड का नाम ले रहा होगा। ये सब डेमोजिल की इमेजिनेशंस हैं। And I myself will teach to him, I myself lying so, the songs I sing here. Damozel कहती है कि मैं खुद पेड़ के नीचे लेटे लेटे अपने लवर को वो सारे गाने सिखाऊंगी जो मैं यहाँ पर गाती हूँ। Which his voice shall pause in hushed and slow and find some knowledge at each pause और some new thing to know. कि हो सकता है कि बीच बीच में वो रुक जाए, लेकिन हर एक पोज के बाद उसे नया नॉलेज मिलेगा और जब मेरा लवर मेरे पास हेवन में आएगा तो मुझसे उसे बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। Alas we two, we two, thou ceasest, yea one was thou with me, that once of old, but shall God lift to endless unity. अब डेमोजिल का लवर कहता है कि अलास, हम दोनों फिर से पहले की तरह कभी नहीं मिल पाएंगे, क्योंकि गॉड मुझे हेवन में कभी बुलाएंगे ही नहीं, क्योंकि मैंने ऐसे कोई अच्छे काम किए ही नहीं हैं जिनकी वजह से गॉड मुझे हेवन में बुलाएं।
The soul whose likeness with thy soul was but its love for thee. आगे लवर कहता है कि मेरे पास हेवन में जाने का केवल एक ही ज़रिया है और वो है डेमोजिल के लिए मेरा love. We too, she said, will seek the groves where the Lady Mary is with her five handmaidens, whose names are five sweet symphonies, Cecily, Gertrude, Magdalen, Margaret and Rosalys. अब डेमोजिल कहती है कि अगर ऐसा हुआ तो हम क्राइस्ट की मदर मदर मैरी के पास जाएंगे और उन्हें मनाएंगे। जब हम उनके पास जाएंगे तो उनके पास उनकी फाइव हैंड मेडन्स बैठी होंगी जिनके नाम ये होंगे। Circle wise sit they with bound locks and foreheads garlanded. Damozel कहती है कि वो पांचों हैंड मेडन्स एक सर्किल में बैठी होंगी, उनके बाल गुथे हुए होंगे और उनके फोरहेड्स पर फूलों की मालाएं होंगी। Into the fine cloth white like flame, weaving the golden thread to fashion the birth robes for them who are just born being dead. कि वो पांचों सोने के धागे से एक कपड़ा बुन रही होंगी उन लोगों के लिए जिन्हें डेथ के बाद अभी-अभी दूसरा जन्म मिला है। He shall fear haply and be dumb, then will I lay my cheek to his and tell about our love. Damozel कहती है कि जब हम दोनों मदर मैरी के पास जाएंगे तो हो सकता है कि मेरा लवर वहाँ पर डर जाए और कुछ भी ना बोले, लेकिन मैं डरूंगी नहीं और अपने चीक को उसके चीक के पास लेकर जाऊंगी ताकि मदर मैरी को पता लग सके कि हम दोनों के बीच कितना प्यार है। Not once abashed or weak, and the dear mother will approve my pride and let me speak. Damozel कहती है कि मैं एक बार के लिए भी वहाँ पर मदर मैरी के सामने शर्माऊंगी नहीं और बिल्कुल भी कमज़ोर नहीं पड़ूंगी और मुझे पू-, और मुझे पूरा विश्वास है कि डियर मदर मुझे बोलने देंगी और हमारे लव को भी अप्रूव करेंगी। Herself shall bring us hand in hand to him round whom all souls kneel the clear ranked unnumbered heads bowed with their aureoles. Damozel कहती है कि मैरी मदर खुद हमारा हाथ पकड़कर हमें जीसस क्राइस्ट के पास लेकर जाएंगी और वहाँ क्राइस्ट के चारों तरफ बहुत सारी सोल्स अपना सिर झुकाए हुए और अपने घुटने टिकाए हुए बैठी होंगी। And angels meeting us shall sing to their citterns and citoles. कि वहाँ पर एंजल्स होंगी, वो एंजल्स जब हमसे मिलेंगी तो हमारे स्वागत में वो अपने स्टाइल में गाने गाएंगी। There will I ask of Christ the Lord thus much for him and me, only to live as once on earth, with love only to be.
As then a while for ever now together I and he. आगे डेमोजिल कहती है कि जब हम जीसस क्राइस्ट के पास जाएंगे तो मैं खुद ही जीसस क्राइस्ट से पूछ लूँगी कि क्या हम दोनों वैसे ही अब यहाँ पर रह सकते हैं जैसे हम अर्थ पर रहते थे, उतने ही लव के साथ क्या हम यहाँ पर भी रह सकते हैं जैसे हम अर्थ पर रहते थे, और क्या हम यहाँ पर हमेशा साथ रह सकते हैं। She gazed and listened and then said, less sad of speech than mild, all this is when he comes, she ceased. अब डेमोजिल फिर से नीचे की तरफ देखती है और फिर वो धीरे से बोलती है कि जो भी मैं सोच रही हूँ ये सब कुछ तभी सच हो पाएगा जब मेरा लवर सच में हेवन में आएगा। और फिर वो बोलते बोलते रुक जाती है। The light thrilled towards her filled with angels in strong level flight, her eyes prayed and she smiled. अब डेमोजिल वापस अपनी इमेजिनेशन से रियलिटी में आती है और अपने आसपास वो बहुत सारी एंजल्स को देखती है। उन एंजल्स को देखकर वो मुस्कुराती है और अपनी आंखों से ही प्रेयर करती है अपने लवर के हेवन में आने के लिए। I saw her smile but soon their path was vague in distant spheres. Last stanza में डेमोजिल का लवर कहता है कि मैंने डेमोजिल की स्माइल को देखा, मैंने उसकी स्माइल को देखा, लेकिन फिर अचानक से एंजल्स के रास्ते मुझसे बहुत दूर हो गए। यानी डेमोजिल के लवर को लगा कि अब वो वापस अपनी बिलवेड से कभी नहीं मिल पाएगा। And then she cast her arms along the golden barriers and laid her face between her hands and wept. और फिर डेमोजिल अपनी दोनों आर्म्स को उस गोल्डन बैल्कनी पर टिकाती है और अपने दोनों हाथों के बीच अपना फेस रखकर वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। I heard her tears. Damozel का लवर कहता है कि मैंने उसके रोने की आवाज़ सुनी। और इसी के साथ ही हमारी आज की poem The Blessed Damozel complete होती है। उम्मीद है पोएम आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें। एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।